Hello everyone, welcome back to my channel jai Guruji. तो देखिए, आज मैं इस तरह से बहुत ही प्यारा सा बनने वाला एक sweater का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इसको आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। Sweater, Cardigan, जैकेट्स, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनकर आता है और बनाते हैं हम इसको सिलाइयों से हैं और इसकी जो बन के फाइनल लुक आती है वो ऐसे लगता है जैसे हमने क्रोशे पे बनाया हुआ है। तो देखिए कितना प्यारा ये डिज़ाइन लग रहा है। बनाने में बहुत ही आसान सा डिज़ाइन है और सिंपली हम इसको दो रोज़ में कंप्लीट कर लेते हैं। उन्हीं दो सिलाइयों को बार बार रिपीट करते हुए जाते हैं और ये प्यारा सा डिज़ाइन बन जाता है। तो देखिए इसके लिए हमने जो फंदे मल्टीपल करने हैं वो करने हैं फोर के मल्टीपल में फंदे हमने कास्ट ऑन करने हैं। यहाँ पे मैंने डेमो के लिए सोलह फंदे लिए हैं और ये जो हमारा पैटर्न है राइट साइड से स्टार्ट होगा। छः नंबर की सिलाई पे मैं इसको बना रही हूँ क्योंकि आप इसको जितनी मोटी सिलाई पे नीडल पे बनाएंगे उतना ये डिज़ाइन जो है हमारा प्यारा बनकर आएगा। आप पतली सिलाई पे भी बना सकते हैं, सिर्फ इतना फ़र्क रहेगा जो इसमें जाली वाला डिज़ाइन बनेगा वो थोड़ा छोटा बनेगा। अगर आप वो छः नंबर पे बनाएंगे या आठ नंबर पे बनाएंगे फिर इसकी जाली वाला डिज़ाइन थोड़ा खुल कर आएगा। दोनों तरफ से बहुत ही प्यारा पैटर्न लगता है। राइट साइड से इस पैटर्न को हम स्टार्ट करते हैं और टू रोज़ का हमारा ये पैटर्न है। तो चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए सोलह फंदे लिए हैं। आपने अगर अपने प्रोजेक्ट में बॉर्डर डालना है तो वो बना सकते हैं पहले, और राइट साइड से हमने इस पैटर्न को स्टार्ट कर देना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो दो फंदे दोनों तरफ एक्स्ट्रा रखे हैं। वैसे तो हम एक एक फंदा हम रखते हैं एजिंग के लिए, तो यहाँ पे दो दो रख रही हूँ ताकि ये जाली वाला डिज़ाइन है और जब इसको हम बाद में प्रोजेक्ट को सिलेंगे साइडों से तो उसमें जाली जो है वो खुली छेद वाली इस तरह से ना लगे, तो इसलिए दो दो फंदे या तीन तीन फंदे आप एक्स्ट्रा साइडों पे रख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इस पैटर्न को अब स्टार्ट करते हैं। तो रो वन है ये मेरे डिज़ाइन की और राइट साइड है। तो पहला फंदा जो है मैं बुन लूँगी, आप चाहें तो उसको उतार भी सकती हैं। जैसे यहाँ पे दो दो फंदे एक्स्ट्रा रखे हैं तो आप दोनों फंदों को बुन सकते हैं, एक फंदा उतार सकते हैं, दूसरा फंदा बुन सकते हैं। उसके बाद हमने अगले चार फंदों पे देखें इस तरह से मैं एक फंदा बनाया है तो ये इस तरह से सिंपल आ रहा है। तो यहाँ पे अगर आपने दो या तीन फंदे रखे होंगे तो सिलने के बाद यहाँ पे जाली नहीं बनती है, होल नहीं बनता है। तो ये जब जालीदार डिज़ाइन होता है तो उसमें आपने साइडों पे एजिंग पे दो या तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने होते हैं। अब देखें दो फंदे ये हो गए। अब उसके बाद अगले चार फंदों पे हमने अपने प्रोजेक्ट का जो डिज़ाइन है वो डालना है। तो देखिए बड़ा ही आसान सा डिज़ाइन है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा किस तरह से बनाएंगे। चार फंदों में से हमने पहले तीन फंदे इस तरह से नीडल पे लेने हैं, बैक साइड ले जाएंगे, देखें यूँ करके।
अब हमने इन तीनों फंदों का एक फंदा करना है इस तरह से, निट थ्री टुगेदर। तीन फंदों का एक फंदा किया, इसको नीचे नहीं छोड़ेंगे, तीनों फंदे हमारे लेफ्ट नीडल पे रहेंगे। एक फंदा बुनने के बाद इस तरह से हम यार्न ओवर करेंगे, यानी धागा लपेट के एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे। अब इन तीन फंदों में से एक फंदे को हमने, जो फ्रंट में पहला फंदा है उसको हमने बैक लूप से इस तरह से एक फंदा हमने बुन लेना है, knit one from back loop, एक फंदा हमने बुन लिया। अब यहाँ पे हमारे देखिए तीन फंदे बने हैं, एक, दो और तीन। अब हमारे पास लेफ़्ट नीडल पे दो फंदे हैं और एक जो हमारा चौथा फंदा था वो भी हमने ले लिया। अगेन हमारी नीडल पे तीन फंदे हैं, इन तीनों फंदों को फिर से हमने तीन का एक करना है फ्रॉम बैक लूप, पिछली लूप से। अब ये इन तीनों फंदों को एक फंदा बनाया और इनको हमने नीचे उतार दिया। तो चार फंदे थे हमारे टोटल और ये चार हमारे फिर से तैयार हो गए। ठीक है, एक बार फिर से रिपीट करती हूँ मैं। चार फंदों में से पहले तीन फंदे लेने हैं, एक, दो और ये तीन। तीन फंदों का एक फंदा करेंगे फ्रॉम बैक लूप, यूँ करके एक फंदा हो गया। थोड़ा इसको ढीला हाथ से बनाएंगे डिज़ाइन को। फिर हम एक बार धागा लपेटेंगे, एक फंदे को उठाएंगे यहाँ से इस तरह से बैक लूप से एक फंदा बुन लेंगे। तो अब नीडल पे हमारे देखें तीन फंदे आ गए, तीन हो गए। अब ये दो फंदे जो बचे हैं इसके साथ हमारा जो चौथा फंदा है, चार चार के मल्टीपल में है ना ये हमारा डिज़ाइन, जो चौथा फंदा है वो भी साथ लेंगे। अगेन तीन फंदे हो जाएंगे, तीन फंदों का फिर से हमने एक फंदा कर लेना है फ्रॉम बैक लूप और लेफ़्ट नीडल से फंदों को छोड़ देना है। तो ये देखिए अगेन हमारे पास ये चार फंदे बन गए। तो इसी तरह से हमने चार फंदों के फिर से चार फंदे बनाते हुए जाना है। बहुत ही आसान सा पैटर्न है और दिखने में बहुत ही प्यारा बनकर आता है। आप जिसको जब बड़े प्रोजेक्ट पे बनाएंगे, लेडीज़ प्रोजेक्ट पे तो बहुत ही सुंदर लगता है। Ladies jacket, sweater, cardigan, muffler, stole, किसी पे भी आप इसको बना सकते हैं। एक बार फिर से देखिए, रिपीट करूँगी मैं चार फंदों के पैटर्न को। देखें तीन फंदे लिए यूँ करके, तीन का एक किया, knit three together from back loop. उसके बाद इस तरह से हमने यार्न ओवर किया, धागा लपेटा, उससे भी हमारा एक फंदा बन जाएगा। अगला एक फंदा हमने सीधा बनाना है इस तरह से, तीन हो गए। अब ये दो फंदे और एक फंदा जो हमारा चौथा था यूँ करके, ये तीनों का हमने फिर से एक फंदा कर लिया फ्रॉम बैक लूप। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे अगेन चार फंदे बन गए, एक दो तीन और ये चार। ये लास्ट हमारे दो एजिंग के फंदे हैं, ये हमने सीधे बुन लेने हैं। रो वन हमारी कंप्लीट हो गई। देखिए बड़ा ही आसान सा पैटर्न है, लुक वाइज बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये देखें हमारी ये पहली रो पैटर्न की कंप्लीट है। अब देखें उल्टी तरफ आ गए हैं हम, अपने पैटर्न को कंप्लीट करेंगे दूसरी सिलाई में।
रॉन्ग साइड से हमने सारे फंदे उल्टे बनाने हैं, पर्ल आल स्टिचेस। और जो डिज़ाइन जिसमें कि उल्टी तरफ से हमने सिंपली उल्टे फंदे ही बुनने होते हैं, वो डिज़ाइन जो होता है बहुत ही कंफर्टेबली बन जाता है और आसान भी रहता है, क्योंकि हमारा माइंड जो होता है वो सिर्फ सीधी तरफ ही डिज़ाइन डालेंगे और उल्टी तरफ से उल्टा बुनते हुए जाएंगे और बनाने में बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनकर आ जाता है। तो देखिए सारे फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। उल्टी सिलाई में सिर्फ इसमें एक ही बात का ध्यान रखना है कि हमने जो धागा है उसको थोड़ा सा लूज़ रखना है। ये ढीले हाथ से डिज़ाइन बनेगा तो बहुत ही प्यारा जालीदार डिज़ाइन बनकर आता है। तो ये देखें सारे फंदे हमने उल्टे बना लिए। तो रो टू रॉन्ग साइड देखें पर्ल आल स्टिचेस, सारे फंदे हमने उल्टे बना लिए। तो ये जो डिज़ाइन है दो रो का रिपीट पैटर्न है, दो ही सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। एक बार मैं आपको फिर से रो जो तीसरी है यानी तीसरी सिलाई स्टार्ट करके दिखा देती हूँ किस तरह से बनाएंगे। इसको हमने सेम बनाना है, फंदे अदल बदल नहीं करने हैं। दो एजिंग के फंदे बुन लिए मैंने। उसके बाद नेक्स्ट चार फंदों पे डिज़ाइन बनेगा। एक बार फिर से देख लीजिए, बड़ा ही सिंपल डिज़ाइन है। तीन फंदे लिए, तीन का एक फंदा किया, यूँ करके देखें। Knit three together from back loop. इस डिज़ाइन में जो हमारी सीधी रो है वो सारी बैक लूप से ही बनेगी। और देखिए तीसरी सिलाई को भी हमने सेम वैसे ही बनाना है। दो फंदे जब बच जाएंगे और चौथा फंदा उसके साथ लेके फिर तीन हो जाएंगे और तीन का फिर से हमने एक कर लेना है। तो यूँ चार चार फंदों का हमने डिज़ाइन बनाते हुए जाना है। हर सीधी सिलाई में इस पैटर्न को डालेंगे और उल्टी तरफ से जब रॉन्ग साइड होगी तो हमने सारे फंदे उल्टे बनाते हुए जाना है। तो हमारा ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन जाता है। आप चाहें तो इसको बेबी फ्रॉक्स पे भी बना सकते हैं। जो बेबी फ्रॉक्स का घेर होता है उस पर ये डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए फिर से हमने इस तरह से दो फंदे जो रह गए उसके साथ हमने चौथा फंदा लिया और बैक लूप से इन तीन फंदों का फिर से एक फंदा कर लिया। बस सिंपली हमने क्या करना है, तीन फंदे लेने हैं, उनको निट थ्री टुगेदर तीन का एक करना है फ्रॉम बैक लूप। फिर हमने धागा लपेटना है, एक फंदा देखिए फिर से एक बार तीन का हमने एक कर लिया फ्रॉम बैक लूप। अब हमने धागा लपेटा इस तरह से और एक फंदे को बुन लेंगे यूँ करके। तो हमारी राइट नीडल पे देखें तीन फंदे बन गए। अब जो दो रह गए हैं उनको हमने चौथे फंदे के साथ यूँ करके लेना है तो तीन बन जाएंगे। फिर अगेन हमने यहाँ पे निट थ्री टुगेदर करना है फ्रॉम बैक लूप, तीन का एक कर देना है और ये फंदे छोड़ देने हैं। तो ये हमारे इस तरह से चार फंदों से हमारे दोबारा चार फंदे बन जाएंगे। लास्ट के हमारे एजिंग के दो फंदे हैं, ये हम सीधे बुन लेंगे। तो ये देखिए अभी हमने तीसरी सिलाई ही बनाई है, पैटर्न कितना प्यारा बनना शुरू हो गया है। और उल्टी तरफ से हमने जैसे मैंने बताया सारे फंदे इस पैटर्न में हमारे उल्टे ही बनेंगे। एजिंग के आप फंदे चाहें तो स्टार्टिंग में बिना बुने उतार सकते हैं और बाकी हमारे फंदे जो हैं वो सारे रॉन्ग साइड से पर्ल वाइज ही बनेंगे।
बहुत ही आसान सा पैटर्न है, वो दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है। आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करिए। Ladies, Gents, baby स्वेटर्स किसी भी, भी आप इसको बना सकते हैं। और बनाने के बाद ये पूरा क्रोशिया वाली लुक देता है, ऐसे लगता है कि जैसे क्रोशिया से बुना हुआ है। और है भी सिंपल एक सिलाई में डिज़ाइन है, उल्टी तरफ से तो हमने उल्टा ही बनाना है, तो इससे भी हमारा ये जो पैटर्न है बहुत ही ईजिली बन जाता है। तो ये देखें, चार सिलाइयाँ ही मैंने बनाई हैं, इस तरह से ये इसका डिज़ाइन आया है। अब मैंने देखिए ये पतली नीडल पे बनाया है, तो जाली आप देखिए यहाँ पे छोटी बनी है, इसलिए मैं कह रही हूँ इसको मोटी नीडल पे बनाइएगा, तो उससे क्या होगा, हमारी इस तरह से लुक आएगी इसकी फ़ाइनल। तो ये आपकी चॉइस है, आप चाहें तो इसको आठ नंबर की सिलाई पे भी बना सकते हैं। तो इस तरह से ये छः नंबर पे डिज़ाइन इसका बनकर आता है। तो आप इस पैटर्न को अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करिएगा, दोनों तरफ से बहुत ही सुंदर बनकर आता है। तो आप इस पैटर्न को ज़रूर ट्राई करिएगा। हम मिलते हैं अगली एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, jai Guruji.